नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल CineSutra पे। आज हम बात करने वाले हैं सात ऐसी फिल्मों के बारे में जो आपकी सोच को बदल के रख देंगी और आपको कुछ नया सोचने पे मजबूर कर देंगी, साथ ही साथ आपको हैरान करके रख देंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो पहली फिल्म है THE WANDRING अर्थ। 2019 में आई ये मूवी एक ऐसी फ्यूचर में प्रेजेंट की गई है जहां सन जो है, सूरज जो है वो मर रहा है और धरती को एक इंजन में कन्वर्ट कर दिया गया है एक नए सोलर सिस्टम में ले जाने के लिए। जी हाँ, इस फिल्म में यह दिखाया गया है कि कैसे इंसान धरती को एक जायंट इंजन से जोड़ देता है और उसे दुनिया के सारे रॉकेट इंजन से पुश करता है। यह फिल्म अपने विशाल पैमाने और भव्य दृश्यों के लिए जानी जाती है। एक बार आप इस मूवी को देखना शुरू कर देंगे तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूं आप बिना देखे पूरी मूवी बंद नहीं कर पाएंगे। काफी बड़े लेवल पे बनाई गई ये मूवी आपको अपने विजुअल से हैरान करके रख देगी, परेशान करके रख देगी। वैसे तो इस मूवी का बजट इतना नहीं था, पर जिस हिसाब से इस मूवी में वीएफएक्स का यूज किया गया है, बहुत ही बेहतरीन मूवी बनाई गई है। ये मूवी आपको नेटफ्लिक्स पे देखने को मिल जाएगी। तो इस लिस्ट में अगली मूवी है the platform. ये भी 2019 की एक ऐसी मूवी जिसे मैंने जब पहली बार देखा तो जिसने मुझे सोचने पे मजबूर कर दिया। एक वर्टिकल प्लेटफॉर्म जिसके हर फ्लोर पे एक इंसान रहता है या दो इंसान रहते हैं, किसी पे तीन इंसान रहते हैं, किसी पे चार इंसान रहते हैं, और एक वर्टिकल प्लेटफॉर्म जिससे खाना हर फ्लोर पे कुछ टाइम के लिए रुकता है और नीचे जाता जाता है। दिन में एक ही बार खाना मिलेगा और उसी में से सबको खाना है। मंजिल के लोग अपने ऊपर वाले लोगों के खाने के बीच बचे हुए हिस्से खाते हैं। ये फिल्म अपनी हर मंजिल के लोग अपने ऊपर वाले लोगों के खाने के बचे हुए हिस्से खाते हैं। ये फिल्म अपनी चौंकाने वाली कहानी के लिए जानी जाती है। इस लिस्ट में अगली मूवी है DOWNSIZING. 2017 में आई मूवी एक ऐसे फ्यूचर में ये मूवी को प्रेजेंट किया जाता है जहां रिसोर्सेज की काफी कमी हो चुकी है और इंसान को इंसान का साइज छोटा करने का फॉर्मूला मिल चुका है, यानी कि इंसान को डाउन साइज किया जा रहा है ताकि रिसोर्सों को बचाया जा सके, ताकि रिसोर्सेज को बचाया जा सके और उनका अच्छे से इस्तेमाल किया जा सके। एक ऐसे कपल की कहानी जिसका पति तो डाउन साइज हो जाता है बट पत्नी डाउन साइज होने से मना कर देती है। एक ऐसी कहानी जहां ह्यूमंस को चॉइस दी गई है कि वो डाउन साइज होना चाहते हैं या नहीं होना चाहते हैं। प्राइम, अमेजॉन प्राइम पे देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली फिल्म है what happened to Monday. तो एक ऐसे फ्यूचर में, ये भी एक ऐसे फ्यूचर में प्रेजेंट की गई कहानी है जहां रिसोर्सेज की कमी होने के कारण पूरी दुनिया में यह डिसाइड किया जाता है कि आप एक बच्चे से ज्यादा बच्चे नहीं कर सकते। और ये मूवी एक ऐसी फैमिली के ऊपर निर्धारित है जहां एक फैमिली के उसी समय पे सात बच्चे हो जाते हैं और उन सातों लड़कियों की शक्ल हूबहू एक समान होती है। तो ये फैमिली क्या करती है, उन सातों लड़कियों का नाम दिनों के नाम पर रख देती है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे, ताकि हर एक लड़की एक दिन के लिए जी सके और पूरी सरकार को ये पता ना चले कि ये अलग अलग लड़कियां हैं। अब कहानी में ट्विस्ट वहां आता है जब इनमें से एक लड़की अचानक गायब हो जाती है। तो क्या होता है उस लड़की को, कैसे उस लड़की को बचाया जाता है और कैसे ये लड़की अपने आप को बचाती हैं ऐसी दुनिया में, ऐसी सिचुएशन में, इसके ऊपर ये फिल्म निर्धारित है। नेटफ्लिक्स पे आपको फिल्म देखने को मिल जाएगी। तो इस लिस्ट में अगली मूवी है UPSIDE DOWN. 2012 में आई एक ऐसी रोमांटिक कहानी जिसमें एक ऐसा प्लेनेट दिखाया गया जहां दो तरह की ग्रेविटी है, एक ग्रेविटी नीचे की तरफ, एक ग्रेविटी ऊपर की तरफ। इस मूवी में जो ऊपर वाले लोग हैं वो नीचे वाले लोगों को एक्सप्लॉइट करते हैं, नीचे वाले लोग ऊपर की तरफ जाना चाहते हैं, नीचे गरीब और ऊपर अमीर लोग रहते हैं। मूवी एक ऐसी कहानी है जिसमें एक ऊपर वाली लड़की और एक नीचे वाले लड़के को प्यार हो जाता है और कैसे वो दोनों ग्रेविटीज को डिफाई करके एक साथ इकट्ठे होते हैं। तो बड़ी ही रोमांचक कहानी है, बिल्कुल डिफरेंट कंसेप्ट है, कुछ ऐसा जो आपने बिल्कुल कभी नहीं सोचा होगा, ना ही आपने ऐसा ऐसा कुछ इमेजिन किया होगा। अगर आप कुछ बिल्कुल हटके देखना चाहते हो तो मैं रेकमेंड करूंगा इस मूवी को अभी अपनी वॉच लिस्ट में डाल लो, क्योंकि बहुत ही बढ़िया रोमांटिक और एक बिल्कुल डिफरेंट मूवी है। तो इसी लिस्ट में हमारी अगली मूवी है THEY CLLONED TRYON. 2022 में आई ये मूवी नेटफ्लिक्स पे आपको मिल जाएगी। मूवी एक ऐसे लड़के के बारे में है जिसको गोलियों से भून दिया जाता है। जी हाँ, सही सुना। तो एक ऐसे लड़के के बारे में कहानी है जिसको गोलियों से भून दिया जाता है और जो अगले ही सीन में एकदम सही सलामत दोबारा खड़ा हो जाता है। सिर्फ हम ही नहीं, वो खुद लड़का भी कंफ्यूज होता है कि उसके साथ हुआ क्या, क्योंकि उसको याद होता है कि उसको गोलियों से भून दिया गया था। तो उसका एक दोस्त ये सब होते देख लेता है, तो वो अपने दोस्त से पूछने जाता है कि मेरे साथ हुआ क्या। तो कहानी इसी ट्विस्ट और टर्न के साथ आगे बढ़ती है कि एक्चुअल में उसको हुआ क्या और वो बचा कैसे। ये मूवी का एंड देख के आपके दिमाग के सारे पुर्जे हिल जाएंगे। ऐसी जबरदस्त कहानी है ना, मतलब आप सोचते रह जाओगे कि ये हुआ क्या। पार्ट टू का वेट करने पे मजबूर करती है, आप पता नहीं इसका पार्ट टू कब आएगा, बट एक बेहतरीन मूवी, एक बेहतरीन थ्रिलर, एक बेहतरीन सस्पेंस वाली मूवी अपनी लिस्ट में अभी डाल लो, नेटफ्लिक्स पे आपको मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली कहानी है द एडजस्टमेंट ब्यूरो. 2011 में आई ये मूवी एक ऐसे रोमांटिक कपल की कहानी है जिसके साथ ये होना तो नहीं था, बट कुछ अनसीन रीजंस की वजह से एक लड़की उसके सामने बार बार आती है। तो ये एक ऐसे भविष्य में कहानी प्रेजेंट की गई है जहां सब कुछ भगवान कंट्रोल करते हैं और जब कुछ भगवान की मर्जी से इधर उधर जाता है तो एक ब्यूरो ऑफ कंट्रोल है जो आके उन चीजों को ठीक करता है। तो इस लड़के को उस ब्यूरो ऑफ कंट्रोल के बारे में पता चल जाता है और वो किसी को भी अपनी लाइफ कंट्रोल करने नहीं देना चाहता। तो कैसे ये लड़का उनसे फाइट करके अपने रोमांस को बचाता है, अपने लेडी लव को बचाता है, इसके बारे में ये कहानी है। बट अगर आपको कुछ डिफरेंट और कुछ इंटरेस्टिंग देखने में इंटरेस्ट है, अगर आप रेगुलर MIVIES देख के बोर हो चुके हो, तो आप ये सातों की सातों MIVIES देखो। I promise आप रिग्रेट नहीं करोगे। अभी के अभी लिस्ट में डालो, आपको नेटफ्लिक्स या अमेजॉन प्राइम पे सारी की सारी मूवी मिल जाएंगी। अगर आपके पास ये सब्सक्रिप्शन नहीं है तो इंटरनेट की पावर का इस्तेमाल करो और ये सारी MIVIES आपको वहां भी मिल जाएंगी। ये हैं सात अनोखी MIVIES. मुझे उम्मीद है आपको ये मूवी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। धन्यवाद।